यदि सुप्रीम कोर्ट के जजों की बात भी नहीं सुनी जा रही है तो देश में इससे बड़ा हास्यास्पद समय हो नहीं सकता। देश जिस हालात में है, जनता को समझना चाहिए। आंतरिक जो हमारी व्यवस्थाएं हैं वो गड़बड़ाई हुई है। सरकार अपने खुद के हित के लिए काम करती है।
अब इसका मतलब आप समझ लीजिएगा कि सरकार अपने खुद के हित के लिए काम करती है। कांग्रेस से गिरिराज जी थे, जाहिरा राजनीतिक बयान था। लेकिन मेरा सवाल यह है कि क्या वाकई में एक कानून मंत्री सिर्फ एक डाकिए की भूमिका में है, जो सिर्फ बातों का ट्रांसफर कर सकते हैं, कुछ नहीं कर सकते? तो फिर सवाल यह कि जो इंडिपेंडेंट बॉडी है, जुडिशियल है, उसको फिर सुधारा कैसे जाएगा? और ये जो चार जज मीडिया के सामने आए और जो बयान किया, जो दिखाया कि CJI को कितने आरोपों को अंदर उन्होंने डाल दिया है, इनका फिर समाधान क्या है? साहू जी, आपसे मैं जानना चाहूंगा, सरकार के पास कोई समाधान नहीं इसका सर, और इससे क्या सीख ली?
जैसी परिस्थिति आई है कि न्यायपालिका में भी लगता है कि संवैधानिक व्यवस्था चरमरा गई है और न्यायपालिका के कुछ जजेस का ऐसा असंतोष भी सामने आ गया है, तो ऐसी स्थिति में संवैधानिक पीठ जो है उसके सामने वो भी जजेस अपना मुद्दा रख सकते हैं। वो जज न्यायाधिपति के साथ साथ भारत के नागरिक भी हैं, उनको प्रेस कॉन्फ्रेंस का नहीं करके अपने दूसरे स्टेटस में अगर ये रेफर करते कि ये संवैधानिक मुद्दा है इस पर निर्णय आए तो संविधान पीठ इस पर व्यवस्था देती और न्यायपालिका की व्यवस्था तो न्यायपालिका से सुधरती, उसको सरकार पर डालना कतई आवश्यक नहीं है। एक मामले का जैसा आया कि जस्टिस चलमेश्वर जो है उन्होंने किसी वृद्ध पीठ के लिए कहा और उसमें चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने सबसे सीनियर जजेस की पीठ नहीं बनाई, तो मैं कहता हूं कि जब उनका सोच ये है कि वो चीफ जस्टिस इंडिया से कम नहीं है, केवल चीफ जस्टिस इंडिया प्रथम है, तो उनकी सोच ये भी होना चाहिए कि सुप्रीम कोर्ट के जितने भी जजेस हैं उन सब की पावर इक्वल है। जिसको भी CJI ने जो मैटर दिया उसमें वो ही पावर उनको समान है।
सर ये होता तो चार जजों को मीडिया के सामने आना नहीं पड़ता।
इसलिए चार जजेस को चार जजेस को प्रेस कॉन्फ्रेंस की बजाय
अगर ये होता तो चार जजों को मीडिया के सामने आना नहीं पड़ता। सर सरकार की भूमिका इसमें क्या रहने वाली है? ऐसा तो नहीं कि कल चार जज और आ जाएंगे और फिर सरकार कहेगी कि उनकी कोई भूमिका नहीं।
निश्चित रूप से मामला आया है तो सरकार इस पर विचार करेगी, हमारे राष्ट्रपति जी भी इस चीज को वॉच करेंगे और कहीं ना कहीं ये बात आएगी तो सरकार कुछ भी नहीं करे तब भी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को किसी रूप में परामर्श में जो है कह सकती है, भारत के राष्ट्रपति जी के सामने ये मुद्दा रख सकती है और वो राष्ट्रपति इस पर अपने विवेक से चाहें तो अपने जो है परामर्श भी ले सकते हैं सुप्रीम कोर्ट से।
जी। लेकिन सर आपने कहा कि कानून मंत्री जो हैं वो एक डाकिए की भूमिका में है, जो इधर से उधर बातों को यानी कि समस्याओं को रख सकते हैं, तो जरा बताइए इन चार जजों ने डाकिए को क्यों नहीं पूछा?
कानून मंत्री के सामने कोई भी बात है, वो अपनी बात भारत के राष्ट्रपति को सामने रख सकते हैं। राष्ट्रपति जी कुछ मामलों में अगर उनको लगे कि सुप्रीम कोर्ट से इसमें परामर्श लेना आवश्यक है तो वो परामर्श ले सकते हैं। इस मुद्दे में भी अगर ऐसी सिचुएशन आएगी तो ये आगे की प्रक्रिया है, लेकिन सीधा सुप्रीम कोर्ट में हस्तक्षेप करना, आज जो लोग कह रहे हैं इसमें सरकार की भूमिका हो सकती है, सरकार को इंगित करते हैं, हस्तक्षेप करने के बाद तो ये साबित ही करना चाहेंगे, वो लोग चीचड़ उछालना चाहेंगे कि देखो सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में भी हस्तक्षेप किया और एक एक जो हमारी स्तंभ है उस स्तंभ को ध्वस्त करने में सरकार लगी है। इसलिए न्यायपालिका की स्वतंत्रता को बनाए रखने के लिए कानून मंत्री इसमें हस्तक्षेप नहीं कर सकता, केवल राष्ट्रपति को परामर्श दे सकता है।
ठीक है सर, फिर तो कानून मंत्री का पद ही खत्म हो जाना चाहिए। ए के जैन साहब, ए के जैन साहब, सर रास्ता क्या है? अगर चार जज आकर खुलेआम आरोप लगा रहे हैं, CJI पर आरोप लगा रहे हैं, CJI खुद दो बजे के करीब प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाले थे, फिर वो नहीं करते हैं, सरकार की तरफ से कोई बयान आता नहीं है, कानून मंत्री की तरफ से कोई बयान आता नहीं है, CJI ऑडिटर जनरल को बुलाते हैं लेकिन फिर कोई रिएक्शन नहीं आता, तो जनता के बीच में संदेश कहां से आएगा कि इस खामी को कैसे दूर किया जाएगा?
देखिए, न्यायपालिका में ये स्थिति पहली बार सार्वजनिक रूप से पैदा हुई है और इसलिए जो हर तंत्र का हर भाग है वो स्तब्ध है।
जी
वो समझ नहीं पा रहा कि अचानक हम इस बात में क्या स्टेप्स लें, क्योंकि कोई डिफाइंड रोल किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को इसमें दिया हुआ नहीं है। परंतु इसमें कुछ रास्ते निकाले जा सकते हैं। सरकार राष्ट्रपति के माध्यम से रेफर कर सकती है क्वेश्चन को विद इस रिक्वेस्ट के साथ कि आप एक फुल पूर्ण पीठ की बैठक बुलाइए, पूर्ण पूर्ण पीठ जिसमें सारे जजेस सुप्रीम कोर्ट के शामिल हों, वो इस इशू को तय करें कि कितनी पावर चीफ जस्टिस को है, कितनी पावर जजेज को है, रोस्टर कैसे होना चाहिए, एक लार्जर इशू परमानेंटली तय किया जा सकता है। सुप्रीम कोर्ट के जजेज में अगर गुड सेंस प्रिवेल करे तो वो एक आंतरिक रूप से भी पूर्ण पीठ की बैठक बुला सकते हैं, सारे जजेज मिलकर बैठ सकते हैं और उसमें अपने बहुमत से तय कर सकते हैं कि भविष्य के लिए क्या नियम होने चाहिए, क्या कायदे होने चाहिए, शक्ति एक आदमी के हाथ में होनी चाहिए या सब लोगों के पास समान रूप से होनी चाहिए या संयुक्त रूप से होनी चाहिए। पर ये सब करने की नीयत की बात है। इसमें प्रथम दृष्टया लग रहा है कि कहीं ना कहीं गड़बड़ हुई है, क्योंकि चार जजेज बोले, वो बोले और वो गलत बोले हो, ये कोई मानने को तैयार नहीं है। चार जजेज वो हैं जिनकी इंटीग्रिटी पर कभी कोई प्रश्न चिन्ह नहीं लगा है।
सर, फिर तो और गंभीर सवाल है, अगर चारों की इंटीग्रिटी पर सवाल नहीं और जो वो कह रहे हैं वो पूरे तरीके से सही है, तो फिर CJI CJI कैसे?
निश्चित, क्योंकि CJI बनाने के बाद सी CJI बनाने के बाद हटाने का एकमात्र प्रक्रिया आपके पास इंपीचमेंट है।
जिन पर इतने गंभीर आरोप लग जाएं सर, वो भी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कहलाएंगे।
और ये जो असीम शक्तियां किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को, किसी भी व्यक्ति को दब दी जाती है, तो असीम शक्तियों का दोहरा दुधारी तलवार है, ये बहुत फायदा भी कर सकती है, बहुत नुकसान भी कर सकती है। इसीलिए कहते हैं कि powers makes corrupt, absolute power absolutely.
ठीक है मानचंद जी, क्या आप समझा पाएंगे कि इंपीचमेंट का मतलब क्या? क्योंकि ये शब्द जो भारी भरकम है ना सर, ये जनता नहीं समझ पाती है।
इम्पीच देखिए, इंपीचमेंट का मतलब ये होता है कि अगर किसी जज पर कोई भारी भारी अनियमितता की बात हो तो पार्लियामेंट में उसके बारे में प्रस्ताव पास होगा। जब होगा तो उसको ये कहा जाएगा कि अपनी, आप अपनी बात कहें, कहने के बाद में जो कुछ निर्णय होगा उसके अनुसार जो उनको जज को हटना पड़ेगा।
ठीक है,
लेकिन मैं ये समझ रहा हूं, देखिए यहाँ क्या सारी बातें टेक्निकल की जा रही हैं और लोकतंत्र में अवधारणा महत्वपूर्ण होती है। अवधारणा यह है कि न्यायपालिका करप्ट है, उसका कुछ भाग, ये अवधारणा है और ऐसा नहीं इसमें।
लेकिन मानचंद जी मैं तो जनता के नजरिए से समझना चाहता हूं।
आ, मैं जनता के नजर से कह रहा
जनता के लिए जवाबदेही नेताओं की है, प्रधानमंत्री की है।
हूं, देखिए मैं, मैं
अगर वाकई में CJI पर इतने गंभीर आरोप लगे तो फिर इंपीचमेंट के लिए बुलाया क्यों नहीं जा रहा?
देखिए मैं यही तो आपसे दूसरी बात मैं आपसे कहना चाह रहा हूं।
ये तो इमरजेंसी है सर।
देखिए इमरजेंसी से ज्यादा है, मैं कह रहा हूं इमरजेंसी तो क्या है कि डिक्लेयर्ड है और ये डिक्लेयर्ड नहीं है, इसलिए इमरजेंसी ज्यादा है वो।
जी,
और यही तो बात है, दीमक है ये, और दीमक बहुत तेजी से खा रही है। अब मैं कह रहा हूं कि सरकार अगर इसमें कंसर्न फील नहीं कर रही है, इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब यह हुआ कि उनको कोई लेना देना नहीं। और वो जज ये कह रहे हैं कि लोकतंत्र खतरे में है, और लोकतंत्र खतरे में कब होता है? जब सरकार लोकतांत्रिक काम नहीं करती है। अब जनता को इसमें क्या समझाना है कि सरकार लोकतांत्रिक काम नहीं कर रही है, जज कह रहे हैं। अब मैं आगे की बात कह रहा हूं, अभी आपने कहा सोल्यूशन क्या है, जैन साहब ने अपनी बात कही, अब मैं कह रहा हूं सोल्यूशन इसका यह है, देखिए टेक्निकल बात में मत जाना, यह है चीफ जस्टिस कहे मैं अलग हो गया, चारों जजेस कहे हम अलग हो गए, इसके नीचे वाले जो पांच जज हैं या सात जो ऐसा भी आप कहें, जैन साहब ज्यादा बताएंगे, उसकी जो है ना एक बेंच बन जाए और वो बेंच जो निर्णय करे वो सबको मान्य हो। ये तो वास्तव में क्या है कि कोई ना कोई एमिकेबल सॉल्यूशन है। और आप कहें नहीं साहब मुझे तो उसको ऑब्लाइज करना ही करना है, क्योंकि मैंने तो जो है ना अनरिटन एग्रीमेंट या कॉन्ट्रैक्ट कर रखा है, तो ये बात नहीं बनेगी। और उसके आगे मैं क्या,
लेकिन मानचंद जी, जब खुद जज ये कहते हैं कि हमें जनता के बीच में आना पड़ा, अपनी समस्या को लेकर जनता के बीच में आना पड़ा, तो फिर क्यों ना ये हो कि चारों जज जो इशारों में इशारे कर रहे हैं कि उस मामले के अंदर ये हुआ, उस मामले के अंदर ये हुआ, अगर हमने खुलासा कर दिया तो फिर समस्या बड़ी हो जाएगी।
जी जी हम्म
तो सर समस्या को बड़ी हो जाने दीजिए ना, क्या फर्क पड़ता है?
सर मैं एग्जैक्टली मैं यहीं पे आना चाह रहा था। अब देखिए सवाल ये, ये बड़ी होना है, उससे बढ़िया ये है कि अभी सबके सामने आ जाए वो, और उनको वास्तव में उनका दायित्व बनता है।
जी
अब तो ये स्वाभाविक रूप से आपने क्या कह दिया कि हम जो है ना उसको अगर, अगर ऐसा हो गया तो अभी अगर क्या होता है आपको बताना पड़ेगा। अभी आपने क्या कहा, जनता की दरबार में हम आ गए, जनता के दरबार में आके झूठ बोल रहे हो आप, आप पार्शियलिटी कर रहे हो, आप इधर की बात कर रहे हो, इधर की बात नहीं कर रहे हो।
जी
जो कुछ है वो खुला खेल फुरकाबादी होना चाहिए और जनता अपना आप निर्णय कर लेगी।
ठीक है मानचंद जी, एक छोटे से ब्रेक के लिए यहां पर रुकना पड़ रहा है, जल्द हाजिर होंगे। और सवाल यही होगा कि अगर लोकतंत्र खतरे में है तो उस खतरे को कैसे दूर किया जाए, कौन किस तरीके से अपनी जिम्मेदारी निभाता नजर आए। छोटे से ब्रेक के बाद जल्द लौट।
देश की न्याय प्रक्रिया एक ऐसा सुलूल हो गया है जो राजनेता अपनी मतलब प्रतिक्रिया को हावी करते हुए कई कई जगह मतलब CJI को भी न्याय राजनेता के पक्ष में लेने के लिए हावी कर देते हैं।
भारत के अंदर सभी को समान अधिकार मिलना चाहिए, जो अधिकार नहीं मिल रहा है, क्योंकि राजनेता अपने राजनीतिक पहुँच से न्याय करवाते हैं, जिसमें गरीब लोगों को नुकसान होता है।